नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, लहसुन के फायदों और नुकसान के बारे में आज हम सभी जानेंगे इस एपिसोड के माध्यम से। आमतौर पर लहसुन कई खाद्य व्यंजनों को स्वादिष्ट बनाने के लिए उपयोग किया जाता है, लेकिन इसमें कुछ प्रभावी स्वास्थ्य लाभ भी होते हैं। लहसुन का प्रमुख औषधीय यौगिक एलिकिन नामक तत्व है, जिसमें जीवाणुरोधी, एंटीवायरल, एंटीफंगल और एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। इसके अलावा लहसुन विभिन्न प्रकार के विटामिन और पोषक तत्वों से भी भरपूर है। इसमें vitamin B one, B six और सी के साथ साथ मैग्नीज, कैल्शियम, तांबा, सेलेनियम और कई अन्य खनिज निहित हैं। रोजाना थोड़ी मात्रा में लहसुन का सेवन आपके स्वास्थ्य को बेहतर तो बनाता ही है, परंतु साथ ही में यह आपके शरीर को बीमारियों से संरक्षण भी प्रदान करता है। लहसुन का सबसे अधिक स्वास्थ्य लाभ लेने के लिए इसे कच्चा ही खाना चाहिए। पका हुआ लहसुन इसमें निहित औषधीय गुणों की एक महत्वपूर्ण राशि खो देता है। इसके अतिरिक्त प्राकृतिक एंटीबायोटिक के रूप में लहसुन की क्षमता बढ़ाने के लिए आप इसका सेवन सुबह-सुबह खाली पेट कर सकते हैं। आइए जान, लेकिन इसके साथ-साथ इसको खाने के बाद होने वाली हानि को भी जानते हैं कि इसे हम अत्यधिक मात्रा में सेवन करते हैं तो हमें हानि क्या-क्या होगी। लहसुन का उपभोग करने के बहुत सारे फायदे तो हैं, परंतु साथ ही साथ इसमें स्वास्थ्य के लिए कुछ दुष्प्रभाव भी निहित है, जिनका ज्ञान इसका सही प्रकार से इस्तेमाल करने के लिए और उन दुष्प्रभावों से बचने के लिए आवश्यक है। लहसुन के साइड इफ़ेक्ट्स को अच्छे प्रकार से जानने के लिए हम आपको बता रहे हैं। लहसुन का उपभोग ब्लोटिंग, पेट फूलना, गैस, खराब पेट, गंदी सांस और शरीर की गंध जैसे दुष्प्रभावों को प्रेरित कर सकता है। यदि आप पेट या पाचन समस्या से ग्रसित हैं तो सावधानी के साथ लहसुन का उपयोग करें। यह एक स्कंदरोधी यानी कि रक्त पतला करने वाला के रूप में कार्य करता है और रक्त पतला करने वाली दवाओं से हस्तक्षेप कर सकता है। लहसुन कुछ एचआईवी दवाओं का भी अवरुद्ध कर सकता है। लहसुन का सेवन करने से आपके शरीर एवं मुंह से दुर्गंध आ सकती है। लहसुन के पूरक या सप्लीमेंट्स का सेवन गर्भवती महिलाओं को नहीं करना चाहिए। लहसुन warfarin, antiplatelet, saquinavir, antihypertensive, calcium channel blocker और एंटीबायोटिक दवाओं के प्रभावों में हस्तक्षेप कर सकता है। इसीलिए लहसुन का सेवन करने से पहले एक बार डॉक्टर से परामर्श अवश्य करना चाहिए। हमने जो भी सावधानियां बताई, इनका दैनिक सेहत बनाए रखने के लिए ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है। इसीलिए अपने स्वास्थ्य को सही रखने के लिए इन प्रिकॉशंस को अपना करके इसके बाद आप अगर लहसुन का सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद और लाभकारी साबित होता है दोस्तों। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए लहसुन के फ़ायदों और लॉस से रिलेटेड। फ़ायदे हम बताते हैं, इसके साथ साथ लॉस इसलिए बताते हैं क्योंकि हर सब्जी या फल या जो भी औषधि है वो किसी रूप में फ़ायदा करती है तो अत्यधिक मात्रा में उसका सेवन आपको नुकसान भी करता है। इसीलिए हम बताते हैं ताकि आपको उससे रिलेटेड कोई बीमारी हो जिसको कि वो बढ़ावा देती है तो आप उससे बच सकें, उस बीमारी में उसका सेवन न करके उसका सप्लीमेंट यानी कि कोई और दवा ले सकें, आप कोई और औषधि ले सकें। इसीलिए ये आज की हमारी जानकारी थी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।